सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि हालांकि तुम सच जानते थे, तुमने मुझे बताया नहीं। इंग्लिश में हम बोलेंगे although you knew the truth you didn't tell me. यहाँ पर ऑल दो का यूज हुआ है हालांकि के लिए। Although you knew the truth, हालांकि तुम सच जानते थे, you didn't tell me, तुमने मुझे बताया नहीं। यह हम थोड़ा घुमा के इस तरीके से भी कह सकते हैं कि even though you are aware of the truth, हालांकि तुम सच से जागरूक थे, यानी तुम्हें सच पता था, तुम जानते थे सच। Even though you are aware of the truth you kept it from me, तुमने मुझे इससे दूर रखा, यानी तुमने मुझसे छुपाया। कहने का मतलब यही है, बस ये थोड़ा एडवांस वे में आ गया। यहाँ पर ये कह रही है कि तुम भी मतलब ही निकले। इस इंग्लिश में बोलेंगे you turned out to be selfish too. You turned out to be selfish too, तुम भी मतलबी निकले। इस निकले के सेंस में, यानी उम्मीद नहीं थी कि तुम ऐसे हो, लेकिन तुम ऐसे निकले, तो इसके लिए टर्न आउट का यूज करेंगे। You turned out to be selfish too, यानी तुम भी मतलबी निकले। यह हम थोड़ा घुमा के ऐसे कह सकते हैं कि तुम भी दूसरों की तरह मतलबी निकले। You turned out to be as selfish as others. You turned out to be as selfish as others, यानी तुम भी दूसरों की तरह सेल्फिश निकले, मतलबी निकले। अब आगे कह रही है कि तुमने भी अपना असली रंग दिखा ही दिया। इस तरीके से हम बोलते हैं ना गुस्से में किसी से कि तुमने भी अपना असली रंग दिखा ही दिया, यानी अपनी औकात दिखा दी। इस इंग्लिश में बोलेंगे you have shown your true colours as well. You have shown your true colours as well, यानी तुमने भी अपनी असली रंग दिखा ही दिया। You have shown your true colours as well. बेहतर होगा कि अब तुम यहाँ से चले जाओ। इंग्लिश में हम बोलेंगे you had better leave from here now. अब यहाँ पर हमने हैड का यूज़ किया है, लेकिन यहाँ पर हैड का जो मतलब होता है वो अक्सर पास्ट में होता है, लेकिन यहाँ पर पास्ट में नहीं है। जब हम हैड बेटर का यूज़ करते हैं तो इसकी मीनिंग चेंज हो जाती है, या तो प्रेजेंट या फ्यूचर में है। ध्यान रखना है, अब हैड बेटर दोनों मिल जाते हैं। तो यहाँ पर कह रही है कि you had better leave from here now, यानी बेहतर होगा कि तुम अब यहाँ से चले जाओ। अगर आप इसका यूज़ नहीं करना चाहते तो आप सिंपली बोलोगे it would be better if you left from here now, यानी अच्छा होगा कि अब तुम यहाँ से निकल जाओ। इट वुड बी बेटर, अच्छा होगा, if you left from here now, कि अब तुम यहाँ से चले जाओ। तुम्हारा यहाँ कोई काम नहीं है। Your presence here is no longer required. Your presence यानी जो तुम्हारी प्रेजेंस है यहाँ पे, तुम जो यहाँ पर हो, उसे हम जो भी कोई कहीं होता है तो उसकी यहाँ प्रेजेंस होती है, यानी तुम यहाँ हो, इसका मतलब है कि योर प्रेजेंस यानी तुम जो यहाँ हो, here is no longer required, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। या हम कह सकते हैं कि you have no role to play here any more, यानी अब तुम्हारा यहाँ कोई रोल ही नहीं है। कहने का मतलब कि तुम्हारा यहाँ कोई काम ही नहीं है। You have no role to play here any more.
मैं तुम्हें सारी जानकारी दूंगा। यहाँ पर इससे कह रहा है कि मैं तुम्हें सारी जानकारी दूंगा। इसे अगर हम बिल्कुल सिंपल इंग्लिश में बोलें तो हम बोलेंगे I will give you all the information. I will give you all the information, यानी मैं तुम्हें सारी जानकारी दूंगा। लेकिन अगर यही सेंटेंस हम ऐसी जगह बोल रहे हैं जहाँ के जैसे कि हम कहीं जॉब वॉब करते हैं, ऐसी जगह काम की जगह या बिजनेस से रिलेटेड कहीं बातचीत चल रही है, यानी तो उस जगह हम ज़्यादातर इस तरीके से बोलते हैं I will provide you with all the details या I will provide you with all the informations. यानी जब भी हम अपने वर्क प्लेस पे या कहीं बिजनेस रिलेटेड बातचीत करते हैं तो उस तरह से हम यहाँ ये सेंटेंस का यूज़ करेंगे। अगर कॉमन हम ऐसे ही किससे बात कर रहे हैं अपने दोस्त दोस्तों से, तो हम बोलेंगे I will give you all the information या I will provide you with all the information या I will provide you with all the details. कहने का मतलब है कि तुम्हें, तुम्हें सारी जानकारी दूंगा। हालांकि मुझे ऐसा करने से मना किया गया है, मैं फिर भी तुम्हारी मदद करूंगा। अब हमने हालांकि का पहले भी यूज़ किया था तो ऑल्दो का यूज़ करेंगे। Although I have been advised against doing so, हालांकि मुझे ऐसा करने के खिलाफ एडवाइस दी गई है कि ऐसा मत करना, मुझे ऐसा कहा गया है। Although I have been advised against doing so I will still help you, मैं फिर भी तुम्हारी मदद करूंगा। मना करने के बावजूद भी मैं तुम्हारी मदद करूंगा। कहना चाह रहा है कि although I have been advised against doing so, हालांकि मुझे ऐसा करने के खिलाफ एडवाइस दी गई है, मुझे मना किया गया है ऐसा करने को, I will still help you, मैं फिर भी तुम्हारी मदद करूंगा। हेल्प यू इसके लिए, इसके अलावा भी हम बोल सकते हैं लैंड अ हैंड। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि even though I have been told not to, I will still lend you a hand. यहाँ पे लैंड यू अ हैंड का मतलब है हेल्प्स है कि मैं तुम्हारी फिर भी हेल्प करूंगा। Even though I have been told not to, हालांकि मुझसे मना किया गया है, I will still lend you a hand, मैं फिर भी तुम्हारी मदद करूंगा। I will still help you, ऐसे भी कह सकते हैं कि मैं फिर भी तुम्हारी मदद करूंगा। मैं अपनी गलतियां सुधारना चाहता हूँ, इंग्लिश में बोलेंगे I want to rectify my mistakes. I want to rectify my mistake, यानी मैं अपनी गलतियां सुधारना चाहता हूँ। सुधारने के लिए गलतियों को हम यूज़ करेंगे रेक्टिफाई का। I want to rectify my mistakes, यानी मैं अपनी गलतियां सुधारना चाहता हूँ। मैंने जो भी गलतियां की हैं मैं उसकी भरपाई करूंगा। आमतौर पे तो हम भरपाई करने के नुकसान की, खासकर ध्यान रखना नुकसान की भरपाई करने के लिए हम कंपनसेट का यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पर गलतियों की भरपाई की बात चल रही है तो हम रेक्टिफाई का यूज़ करेंगे। जैसे कि हमने अभी यहाँ पर किया है I want to rectify my mistake, इस तरीके से हम कहेंगे I will rectify all the wrongs I have done, यानी जो कुछ भी मैंने गलत किया है मैं उसकी भरपाई करूंगा। I will rectify all the wrongs I have done. या हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि I will make up for any mistakes I have made. I will make up, make up का मतलब है कि जो भी कुछ मैंने किया है, जो भी मेरी वजह से हुआ है, मैं उसे मेकअप करूंगा, यानी उसकी गलती को भरपाई करूंगा, उसे वो ख़त्म करूंगा अपनी तरफ से, जो है जो मैं कर सकता हूँ ना उस गलती को ख़त्म करने के लिए, उसकी भरपाई करने के लिए मैं करूँगा। तो I will make up for any mistakes I have made, I will make up for any mistakes I have made. तो आप किसी का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, कहने का मतलब वही है।
उम्मीद करता हूँ तुम मुझे माफ़ कर दोगी। I hope you will forgive me. बहुत ईजी है। I hope you will forgive me. उम्मीद करता हूँ तुम मुझे माफ़ कर दोगी। I hope you will forgive me. या हम कह सकते हैं कि I am hopeful that you will grant me forgiveness. I am hopeful that you will grant me forgiveness. उम्मीद करता हूँ कि तुम मुझे माफ़ कर दोगी। मेरे पास भी तुम्हारे जैसा फ़ोन है। यहाँ पर किसी के हाथ में फ़ोन दे के कह रहा है कि I have got a phone just like yours. I have got a phone just like yours, यानी मेरे पास भी तुम्हारे जैसा फ़ोन है। I have got a phone just like yours. या हम इसे थोड़ा इस तरीके से भी कह सकते हैं कि my phone is identical to your. Identical मतलब एक जैसा। My phone is identical to yours, यानी मेरा फ़ोन तुम्हारे जैसा ही है, एक जैसा ही है हम दोनों का phone. My phone is identical to yours.
Fun. गर्मियों की छुट्टी के लिए आपके क्या प्लान है? तो अपने दोस्त से पूछ रहा है अब कि तुम्हारे क्या प्लान है गर्मियों की छुट्टी के लिए। What are your plans for summer vacation, यानी कि गर्मी की छुट्टी आ रही है उसके लिए तुम्हारे क्या प्लान है, क्या कर रहे हो। What are your plans for summer vacation, गर्मियों की छुट्टियों के लिए आपके क्या प्लान है। What are your plans for for summer vacation. I would like to get a job this summer, कह रहा है कि इस, इस गर्मी यानी जो गर्मी आ रही है इसमें मैं जॉब करना पसंद करूंगा। I would like to get a job this summer, I would like to get a job this summer, यानी इस समर में जॉब ढूंढूंगा, यानी जॉब करना पसंद करूंगा। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर ये कह रही है कि हम बहुत झगड़ते हैं। अपने बॉयफ्रेंड के अपने बारे में बता रही है कि हम बहुत झगड़ते हैं, बहुत लड़ते हैं आपस में, लेकिन हम हमेशा चीज़ों को ठीक कर लेते हैं। बाद में हम अपनी जो चीज़ें जो बिगड़ी हुई होती हैं, जो हमें लड़ाई झगड़े होते हैं, उन्हें सुलझा लेते हैं। तो बता रही है कि we quarrel a lot, we quarrel a lot यानी हम बहुत झगड़ते हैं। We quarrel a lot, हम बहुत झगड़ते हैं, बट लेकिन we always manage to patch things up, लेकिन हम चीज़ों को बाद में ठीक कर लेते हैं, हमेशा ऐसा मैनेज कर लेते हैं करना। We quarrel a lot, हम बहुत लड़ते हैं, but we always manage to patch things up, हम बहुत झगड़ते हैं लेकिन हमेशा चीज़ों को ठीक कर लेते हैं, बात सुलझा लेते हैं। चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। Don't worry, everything is gonna be fine. Don't worry, everything is gonna be fine. चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। यहाँ will use करने की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ पर हम यूज़ करेंगे don't worry, चिंता मत करो, everything is gonna be fine, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तुम मेरी कार का इस्तेमाल कर सकते हो अगर तुम सही से कार चलाओ। कह रही है कि मेरे पास कार है, जहां तुम जा रहे हो तुम मेरी कार का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर तुम सही से चलाओ, केयरफुली। जैसे इंग्लिश में बोलेंगे you can use my car if you drive carefully. You can use my car if you drive carefully, यानी अगर तुम इस मेरी कार का इस्तेमाल कर सकते हो अगर तुम सही से केयरफुली कार चलाओ। You can use my car if you drive carefully. हालांकि मेरी कार बहुत पुरानी है फिर भी ये बहुत अच्छे से चलती है। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे ऑल्दो, हालांकि बोला है ना, तो हालांकि के लिए हम बोलेंगे although my car is very old, हालांकि मेरी कार बहुत ओल्ड है, बहुत पुरानी है। It still runs very well, ये अब भी बहुत अच्छी चलती है। Although my car is very old it still runs very well, हालांकि मेरी कार बहुत पुरानी है फिर भी बहुत अच्छी चलती है।